इसके लिये ज़रूरी है हम अपने daily routine में कुछ आदूतों पे सुधार करें, अपने कुछ habits पे नई चीज डालें, daily उठना, नहाना, ये सब करना हमारा daily routine है, लेकिन उसके deeply जाने में हमें और भी कुछ करना होगा हमें अपने आपको safe रखने के लिए, आईए, हम लोग देखते हैं, अपने आपको safe र रखना है, और उसके लिए हमें क्या use करना है, hand wash, before and after हमें अपने hand को wash करना है, थोरी थोरी देख पे हमें अपने hand को wash करते रहना है, ताकि हमारे hand के germs हमारे पेट तक नहीं जा सकें, अपने fingers को, अपने hand को, front and back, ये hand wash लगा के अच्छे से wash कीजिए, उसके बाद हम लोग अपने hand को एक dry napkin से इसे सुखाएंगे और पूछेंगे, और बातीं तो हम लेदी करते हैं, लेकिन बातीं करते समये बहुत सारे बच्चे शोप का use नहीं करते हैं, उससे बच्छते हैं, लेकिन गलत है बच्चो, हमें बातीं करते समये शोप का use करता है, इससे हमारे body के germs खतम होते हैं और हम फ्रेश होते हैं ठीक है बच्छों अगली बार से बात हिंद लगते समय सोप का यूज जरूर करेंगे आप लोग और ये हैं सैनिटाइजर सैनिटाइजर हमें अपने हैं में हमेशा लगाना है बाहर जाते समय घर में रहते समय और हमारे घर कोई गेस्ट आए तो सबसे पहले उनके हैं पर ये सैनिटाइजर देंगे ताकि वो जो बाहर से आए हैं अपने अंदर जर्म्स कोई के वो हम तक ना पहुँच पाए इसलिए सबसे पहले उनके हैं में सैनिटाइजर लगाएंगे और हम लोग भी अपने हैं में बाहर जाते समय घर में आते समय सैनिटाइजर का इस्क्यूज जरूर करेंगे अगर पापा ममी भूल जाएं तो आपको उनको रिमेंबर करना है उन्हें याद दिलाते रहना है ठीक है बच्चो और ये है एक नैपकिन ये नैपकिन प्रिट नैपकिन है ये हमें बाहर जाते समय मार्केट जाते समय अपने पास रखिए या मम्मा को याद दिलाए ताकि आपके कुछ भी खाना हो या आपके हैंड डर्टी हो जाएंड तो ये वाइप्स निकालिए और अपने हैंड को पोचिए और उस टीशिय को फ्रो कीजिए उसे फ्रेक कीजिए वापस अपने पास नहीं रखना आपको देखे बच्चो और सबसे जरूरी बार हमें बाहर जात समय अगर आपके पापा ममी भूल जा रहे हैं आपको नहीं दखा रहें तो आपको याद रखना है पापा को भी देना है ममी को भी देना है विदाउट मास धर से बाहर नहीं जाना है आप लोगों ठीक है बच्चो ये अगर जो टिप्स आप लोग याद रखेंगे और